स्टुड़ मॉर्णिंग स्टुड़न्ट आज का हमारे विसे हैं हिंदी हिंदी में आप सब लोगों को आप सब को ये 4-9 एक्षारिस पेज नमबर नू आप इस तमारे ये पेज आप सब को समुझना है यहाँ पर ये पेहले चित्र है तो इस चित्र का नाम क्या है उपर यहाँ पर देखें यहाँ पर इसे उसके नाम दिखें है क्लाब सब को ये चित्र देखको उसके नाम भूटने है तो सबसे पहले ये के चित्र है तो ये है गोर तो यहाँ पर पेहले लिखिए पेहले चित्र में उसका जब है हो हो गए है फिर उसके बाल यह कॉन सा चित्र है तो यह चित्र है मगर का तो यहाँ पर दीजिये खेंहें लिखना है आप सबको मगर यहां पर लिखिये smogal फिर यह इसकाल चित्रों उलता है तो आप सब को यह चित्रों का नाम है God God है इस उसको उच्छादी में कहते है परवग तो यह है God तो यहां पर ढूंकर यहां पर आप सब को लैंड़ पे लिखना है तो लिखिये तो उसके बाद का चित्र कोल सा है? ये तो उसका नाम है तम तम तुना पर छोसे चित्र में लिखिए तम तम फिर दूसरी रैंडें पाच्वा चित्र उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है दड़ तो यहां पर रहें में आप सबको लितना है, फ लगुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद खोग, फिर उसके बार का चित्रो, आठवा चित्रो कोंचा है, तो उसका नाम है ठोग, उसको आप सब लोग गुज्राती में चोग के दें, तो यहाँ पन लिखे, आठवा चित्रो का नाम, ठोग, गो एसे, पिर 29 में सब्से केहरे चित्रो 9 का चित्रो कोंचा है, उसका नाम आप सब को लिख ना है, तो उसका नाम है जरना, तो यहाँ पन लिखे, जरना, उसके बाल 10 का चित्रो कोंचा है, उसका नाम आप सबको उसका नाम है सड़क तो आप सबको इस नाइम में सड़क लख लिखना है तो लिखे ज़को उसके बाद का चित्रो उसके बाद का चित्रो आप सबको पेचान ना है ये बादा उसका नाम क्या है तो बत अखो तो लिखिए बतो फिर गिए तेरवाचित्र कोन साहे बार बार उसकान नांदे स्रामा न तो लिखिए स्रामा स्रामा न फिर गिए गिए बार दो कोन साहे उसका नां आप सबको ढूंदको लिख लए उसका नाम है रख सौपल ने आप परे से लिखे रख सौपल उसके बाद का उसका नाम है कलस फिर उसके बाद अंदर वाँची द्रफोन साहे तो उसका नाम है फ्ल अने फ्ल है तो उसका नाम याप पर आप सबको लिख लए तो फ्ल फिर राष्ट में ये कुन साहे तो उसका नाम है और जित्रों याप पर आप सबको उसका नाम पर चल लए तो उसका नाम है और तो यहां पर लिग जाए आलो पाफ सब्को ये एक से पोलवा तो चित्रो देवे हैं उसका नामा सब्को यहां पर इस लाइग में लिखना एक बार प्रक्नी बुख में भी शरत शुंदर अश्ट से एक बार लिखना खे